तो दोस्तों, अब तक आप लोग सुने होंगे कि South China Sea के अंदर चाइना के बढ़ते हुए एग्रेसिव बिहेवियर को रोकने के लिए और अमेरिका के एलाइज को प्रोटेक्ट करने के लिए अमेरिका के द्वारा कई बार अपने वॉरशिप और एयरक्राफ्ट कैरियरों को भेजा गया। इवन अमेरिका के एयरक्राफ्ट भी इस क्षेत्र का निगरानी रखता है। पर अब अमेरिका की तरफ़ से एक कदम और आगे बढ़ाया गया और चाइना के एग्रेसिव बिहेवियर को रोकने के लिए South China Sea के अंदर डिस्प्यूटेड Island में ही मिसाइलों का तैनाती कर दिया गया। तो South China Sea के अंदर इस तरीके से अमेरिकी मिसाइलों के तैनाती चाइना के आँखों में तो खटक रहा है, लेकिन चाइना इसका कुछ कर नहीं पा रहा है। और आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि अमेरिका के द्वारा South China Sea के कौन से क्षेत्र में कौन से Missile का तैनाती किया गया है और ये Missile चाइना के लिए इतना खतरनाक क्यों है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में EurAsian Times के एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अमेरिका के द्वारा चाइनीज़ नेवी को अपने दबाव के अंतर्गत लाने के लिए South China Sea के अंदर चाइना के द्वारा क्लेम किए जाने वाले एक Island के ऊपर नया और पावरफुल मिसाइलों का तैनाती किया गया है। बेसिकली दोस्तों, इन मिसाइलों को लेकर कहा जा रहा है कि यह असल में US Marine Corps के द्वारा तैनात किया गया naval strike missile है, जो एक रैपिडली मूविंग Missile है, जो कि बेसिकली मरीन कोर के लिए ground base anti ship role को निभाएगा और ये चाइनीज़ नेवी को इस क्षेत्र से दूर रखने में मदद करेगा। दोस्तों, South China Sea के लगभग नब्बे प्रतिशत हिस्से के ऊपर चाइना के द्वारा दावा किया जाता है और चाइना इस क्षेत्र को अपने अधीन लाना चाहता है, जबकि इस क्षेत्र में कई अन्य देश भी है जिसका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है और इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक उन देशों का भी क्षेत्र चाइना के दावे के अंतर्गत है। ऐसे में अमेरिका के द्वारा इन देशों को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने हर तरीके के डिप्लॉयमेंट किया जाता है, लेकिन बेसिकली अगर देखा जाए तो चाइना के नज़दीक होने के कारण इस क्षेत्र के ऊपर चाइना का एक तरीके का काफ़ी अधिक एडवांटेज है। ऐसे में जो अमेरिकी मरीन कोर इस क्षेत्र में तैनात है, उसे ज़्यादातर बड़े हमले को काउंटर करने के लिए एयर या फिर नेवल सपोर्ट का आवश्यकता पड़ता है। पर इस बार मरीन कोर के द्वारा जो ground based anti ship missile मतलब naval strike मिसाइलों के तैनाती का बात कहा जा रहा है, यह असल में मरीन कोर के एयर और नेवल सपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंसी कम कर देगा। बेसिकली दोस्तों, ये तैनाती US Marine Corps के फोर्स डिज़ाइन 2030 के अंतर्गत हुआ है, जिसमें मरीन कोर के द्वारा आकार में छोटा और हाईली मोबाइल लॉन्ग रेंज ऐसे फायर एसेटों को इस्तेमाल किया जाना है जो रैपिडली मूवेबल हो और मरीन कोर को दुश्मन के खिलाफ एक ताकतवर फायर पावर प्रोवाइड कर सके। और दोस्तों, US Marine Corps की तरफ़ से चाइना को ध्यान में रख के ही इस तरीके के doctrine को अपनाया गया है। दोस्तों, इससे पहले भी कई अमेरिकी लॉ मेकरों की तरफ़ से जानकारी दिया गया था कि चाइना जिस तरीके से हथियारों का डेवलपमेंट और डिप्लॉयमेंट कर रहा है, इससे पैसिफिक में स्थित अमेरिका के बेस के ऊपर काफ़ी अधिक खतरा है और चाइना के ground based ballistic missile America के इन ठिकानों को तबाह करने में सक्षम है। दूसरी तरफ़ चाइना के जो Anti-Access/Area Denial मतलब A2/AD doctrine है, उसके तहत अगर अमेरिकी नेवी या नेवी के जहाज़ चाइना के मेनलैंड के नज़दीक पहुँचता है तो चाइना के द्वारा ऐसे मिसाइलों का इस्तेमाल करके एक बार में ही अमेरिकी नेवी के ऊपर जोरदार प्रहार किया जा सकता है, जो अमेरिकी नेवी के लिए काफ़ी अधिक नुकसानदायक हो सकता है। अब दोस्तों, बड़ा बात यह है कि अमेरिका के तरफ़ से इन मिसाइलों का तैनाती कौन से Island में किया गया है। रिपोर्टों के मुताबिक अमेरिका के द्वारा इन मिसाइलों का तैनाती स्कारबरो अशोल नामक Island में किया गया है, जो बेसिकली न्यूयॉर्क शहर के नजदीक स्थित मैनहट्टन आइलैंड के आकार का ही है। दोस्तों, ये आइलैंड फिलीपीन के सबसे बड़े आइलैंड मतलब ल्यूजॉन से सिर्फ 220 किलोमीटर दूर है और ट्रेडिशनली या फिर कहे तो हिस्टोरिकली ये फिलीपीन के अंतर्गत ही था, लेकिन चाइना और ताइवान दोनों के द्वारा ही इस आइलैंड के ऊपर क्लेम किया जाता है। दोस्तों, बेसिकली ये एक कोरल रीफ है, पर इसे लेके एक बार फिलीपीन और अमेरिका के बीच में भी टेंशन हुआ था और इसके बाद अमेरिका काफी अधिक परेशानी में भी आ गया था। पिछले साल फिलीपीन के प्रेसिडेंट रोड्रिगो दुतेर्ते ने अमेरिका को विजिटिंग फोर्स एग्रीमेंट को खत्म करने का धमकी भी दे दिया था। दोस्तों, इससे न केवल अमेरिका को इंडोनेशिया के द्वारा कंट्रोल किए जाने वाले इन आइलैंडों से अपने मिलिट्री ऑपरेशनों को बंद करना पड़ता, बल्कि एक तरीके से देखें तो South China Sea के अंदर अमेरिका का और कोई भी बेस नहीं बचता और अमेरिका को मजबूरन जापान के अनियंत्रित ईस्ट चाइना सी के बेस में ही सीमित रह जाना पड़ता। इवन दोस्तों, स्कारबरो आइलैंड के इस्तेमाल से अमेरिका South China Sea के अंदर चाइना के खिलाफ ऑपरेशनों को भी अंजाम दे सकता है और आवश्यकता पड़ने पर चाइना के हर तरीके के हरकतों के ऊपर नजर भी रख सकता है। जबकि दोस्तों, ऐसा मुश्किलों का सामना अमेरिका को करना नहीं पड़ा, क्योंकि डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन के फिलीपीन दौरे के बाद हर तरीके के मुद्दे को सॉल्व कर लिया गया और अमेरिका और फिलीपीन के बीच में एग्रीमेंट बरकरार रहा और अमेरिकी मरीन कोर के द्वारा स्कारबोरो आइलैंड का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। तो दोस्तों, इसके अलावा एक बड़ा बात यह है कि अमेरिका के द्वारा जिन मिसाइलों का तैनाती किया गया है वो कितना ताकतवर है। तो दोस्तों, आप लोगों को मैं पहले ही बता चुका हूँ कि अमेरिका के द्वारा यहाँ पे नेवल स्ट्राइक मिसाइलों का ही तैनाती किया गया है और ये ग्राउंड में तैनात करने की वजह से आपको आसानी से ये भी पता चल गया होगा कि ये ground based anti ship missile है। इवन कई कई जगहों में इसे निमसेस प्रोग्राम के अंतर्गत चलने वाले कॉन्सेप्ट भी कहा जा रहा है, जहाँ पे इसका असल कार्य क्षमता ये है कि दुश्मन के ठिकानों को ताबड़तोड़ हमला करके तबाह करना और उसके बाद नेवी के फोर्सेस के द्वारा उस हिस्से के ऊपर कब्जा करना। नेवल स्ट्राइक मिसाइलों को अगर देखा जाए तो बेसिकली ये एक anti ship land attack cruise missile के कैटेगरी में जाता है। नेवल स्ट्राइक मिसाइलों को basically Norwegian company Kongsberg Defence and Aerospace की तरफ से निर्माण किया गया है, पर बताया जाता है कि इसमें अमेरिकी कंपनियों की तरफ से भी बड़ा भूमिका निभाया गया। इवन इन मिसाइलों के बेस पे एक air launch anti ship cruise missile का भी डेवलपमेंट किया गया है, जो एफ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होगा और इसे ज्वाइंट स्ट्राइक मिसाइल भी कहा जाता है। बेसिकली दोस्तों, इन मिसाइलों का डेवलपमेंट का काम 2007 में शुरू हुआ था और इसका प्राइमरी इस्तेमाल करता रॉयल नॉर्वेजियन नेवी होने वाला था। नॉर्वे के नेवी के द्वारा इसे अपने फ्रिगेट और पेट्रोल बोट में इस्तेमाल करने का इरादा बनाया गया, जबकि बाद में इसमें पोलैंड भी जुड़ा। रिपोर्टों के मुताबिक इन मिसाइलों के सर्विस साल 2012 से शुरू हुआ और अब तक इन मिसाइलों को मलेशिया, नॉर्वे, पोलैंड और यूनाइटेड स्टेट के द्वारा ही इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि कनाडा, जर्मनी और रोमानिया जैसे देशों के द्वारा भी जल्द ही इन मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाएगा। जबकि कंपनी का यह भी मानना है कि यूक्रेन और इंडिया भी इन मिसाइलों का ऑर्डर प्लेस कर सकता है। दोस्तों, इन मिसाइलों को काफी महंगा तरीन मिसाइल के रूप में पहचाना जाता है और रिपोर्टों के मुताबिक ऐसे हर एक मिसाइल का रेट करीब करीब twenty one lakh ninety four thousand dollar तक है।
ये मिसाइल वज़न में काफ़ी हल्का है और करीबन 410 किलोग्राम वज़न का है, जिस वजह से इन मिसाइलों को काफ़ी फ्लेक्सिबल मिसाइल भी कहा जाता है। मिसाइल का लंबाई भी करीबन 3.95 मीटर मतलब 13 फीट है और इसमें करीबन 125 kilogram high explosive blast fragmented warhead का इस्तेमाल होता है, जो किसी भी बड़े आकार के जहाज़ के परखच्चे उड़ाने के लिए काफ़ी है। दोस्तों, मिसाइल में टोटल दो तरीके के इंजनों का इस्तेमाल किया गया है, जिनमें इनिशियल स्टेज में इसमें सॉलिड फ्यूल्ड रॉकेट बूस्टर का इस्तेमाल होता है, जो मिसाइल को इनिशियल थ्रस्ट देता है और इसके बाद इसमें इस्तेमाल होने वाले micro tube T R I forty turbojet engine काम शुरू करता है। दोस्तों, naval strike मिसाइलों के अलग अलग वेरिएंटों के अलग अलग तरीके के ऑपरेशनल फीचर्स के साथ अलग अलग रेंज है। इन मिसाइलों के फ्लाइंग पाथ या फिर कहे तो डिटेक्शन प्रोफ़ाइल ही मिसाइलों के रेंज का बेस है और रिपोर्ट के मुताबिक अगर ये मिसाइल पूरा का पूरा उड़ान के दरमियान लो प्रोफ़ाइल में रहता है तो ये करीबन एक सौ पचासी किलोमीटर तक फ्लाई कर सकता है, जबकि अगर ये मिसाइल हाई हाई और देन लास्ट में लो प्रोफ़ाइल मोड में फ्लाई करता है तो ये कम से कम 555 किलोमीटर के डिस्टेंस ट्रैवल कर सकेगा। मिसाइल के पास सी स्क्रीमिंग कैपेबिलिटी भी है मतलब ये मिसाइल समुद्र के सतह से लग के उड़ान भर सकता है, जिस वजह से इन मिसाइलों को डिटेक्ट कर पाना काफ़ी मुश्किल है। और दोस्तों कॉन्ग्सबर्ग के तरफ़ से इन मिसाइलों को काफ़ी स्टेल्थ डिज़ाइन भी किया गया है। मिसाइलों के रफ्तार को अगर देखा जाए तो एग्जैक्ट इसका कितना रफ्तार है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दिया गया है, लेकिन इसके रफ्तार को हाई सबसोनिक रफ्तार कहा जाता है। मतलब ये मार्क वन के रफ्तार से थोड़ा ही कम रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है, जिस वजह से इसे सबसोनिक मिसाइल ही कहा जा सकता है। गाइडेंस सिस्टम को अगर देखा जाए तो इसमें इंटरनल गाइडेंस सिस्टम के अलावा GPS, terrain reference navigation, image reference navigation, infrared homing और टारगेट डेटाबेस जैसे नेविगेशन सिस्टमों का इस्तेमाल किया गया है। और इसके लॉन्च प्लेटफॉर्मों को अगर देखा जाए तो इन मिसाइलों को नेवी के जहाजों के अलावा लैंड बेस्ड व्हीकलों में भी तैनात किया जा सकता है। अब दोस्तों, बड़ा बात यह है कि सिर्फ़ 550 किलोमीटर रेंज वाले और सबसोनिक रफ्तार से ट्रैवल करने वाले इन मिसाइलों के तैनाती से चाइना इतना क्यों घबराया हुआ है और ऐसा क्या है जो चाइना इसका विरोधिता नहीं कर पा रहा है। तो दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि अमेरिका के द्वारा एक ऐसे आइलैंड को चुना गया है जो बेसिकली फिलीपीन के ही अंतर्गत है और फिलीपीन से चाइना चाहे भी तो इसको छीन नहीं सकेगा, क्योंकि ये चाइना के मेनलैंड से काफ़ी दूर है और यहाँ पे आके अगर चाइना कार्रवाई करने का कोशिश करता है तो चाइना को मुँह की खाना पड़ेगा। बेसिकली ऐसे आइलैंडों के लिए चाइना अलग अलग रणनीतियों को अपना रहा है, जहाँ पे पहले तो यहाँ पे मुखर रूप पे चाइना के द्वारा क्लेम किया जा रहा है, लेकिन बाद में चाइना जब South China Sea के अंदर स्ट्रांग होगा तो इस आइलैंड के ऊपर भी अपने दावे को इतना मज़बूत करेगा कि मजबूरन चाइना और फिलीपीन के बीच में इसे लेके कोई झड़प हो जाए। दूसरी तरफ़ जो naval strike मिसाइलों को चाइना के खिलाफ अमेरिका के द्वारा यहाँ पे तैनात किया गया है, ये चाइना के हेजिमोनी को काउंटर करने में सबसे मुखर होगा, क्योंकि ये 550 किलोमीटर के डिस्टेंस तक ऐसे ट्रैवल कर सकता है कि चाइना के जहाज़ को अब इन क्षेत्र से कम से कम 550 किलोमीटर के डिस्टेंस को मेंटेन करते हुए गुजरना पड़ेगा। दूसरी तरफ़ जब चाइना के खिलाफ मिसाइलों को तैनात किया गया है तो ऑब्वियसली मिसाइलों को कंट्रोल करने के लिए और फायर करने के लिए रडारों का भी तैनाती किया गया है। दोस्तों, मिसाइल तो लड़ाई के समय में इस्तेमाल होगा, लेकिन ये जो रडार है ये पीस के समय में भी इस्तेमाल हो सकता है। मतलब मिसाइलों के लिए अमेरिका के द्वारा जिन रडारों का इस्तेमाल किया जा रहा है वो चाइना के हर तरीके के हरकतों के ऊपर नज़र रख सकता है और अपने हर एलाई को इन जहाजों के बारे में जानकारी दे सकता है। दूसरी तरफ़ ऐसे मिसाइलों के तैनाती के बाद फिलीपीन जैसे देश जो कि चाइना से आकार में काफ़ी छोटा और मिलिट्री पावर में काफ़ी पीछे है, वो भी अब मुखरता के साथ चाइना के विरोध में आगे आ सकेगा और चाइना जिस तरीके के मंसूबे को अपनाने का कोशिश कर रहा है या जिस तरीके के मंसूबे को अंजाम देने का प्रयास कर रहा है, उसे अन्य देश भी काउंटर करने में सक्षम होगा। दोस्तों, फिलीपीन के इस आइलैंड में अमेरिका के मिसाइल का तैनाती का मतलब ये भी है कि अगर कभी भविष्य में लड़ाई होता है तो लड़ाई का शुरुआत इन क्षेत्र से हो सकता है। दूसरी तरफ़ मिसाइलों के तैनाती की वजह से यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर भी रहेगा और लड़ाई का कोई शुरुआत होता है तो अमेरिका आसानी से यहाँ पे अपने ट्रूप्स डिप्लॉयमेंट और एयर डिफेंस सिस्टमों को भी तैनात करके एक पक्का बेस बना सकेगा, जिसका इस्तेमाल करके चाइना के मंसूबे को ध्वस्त करने के अलावा चाइना को हराया भी जा सकेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।